असहमती और विरोत का सम्मान करना तो हर राजा को आना ही चाहिए सम्राड और शासन से असहमत होना तो प्रजा का अधिकार होता है और असहमती तो हमेशा नई दिशाय डूढ़ती है सम्राड बुद्ध, महाफीर, चारवक जैसे लोग भी वेदो से असहमत थे लेकिन वहीं परिनाम स्वरू उन्होंने हमें नई नई धार्मिक विचार धाराओं से भी परिचिप करवाया और असहमती का सम्मान करना तो हमारी परंपरा है लेकिन भैबीत तो हम उस दिन के लिए हैं जिस दिन बुद्धी जीओ और ज्यानी जैं लित्यू की भै से सच बोलना बन करते हैं वो दिन पृत्वी के प्रचाय का दिन होगा विप्र कभी शस्त्र उठाकर युद्ध नहीं करता सम्राड उनका शस्त्र तो प्राग्य है और अगर एक विप्र संपूर्ण सस्त्र का निर्मान कर सकता है तो उसका विनाश भी तो कर सकता है ना